जब तक हम पुलिस वाले इन रेपिस्ट लोगों को ठोकेंगे नहीं तब तक कुछ नहीं बतलेगा इन रेपिस्ट के मन में खौफ होना चाहिए उन माबाप के मन में नहीं जिनकी बेटिया रात को पार्टी से वापस आती है रात को घर से निकलने में डरती है या फिर दूसरे शहरों में अपना करियर बनाने जाती है ये डालोग्स थे रोहिट शेटी के फिल्म सिंबा के जिसकी कहानी ने लोगों की आखे खोल दी थी ये तो हर कोई जानता ही है कि फिल्म में रनवीर सिंग यानि सिंबा की मुबोली बेहन के साथ एक दिन गोवा के माफिया डॉन के भाई बलाकार करते हैं और उसको जान से मार देते हैं इसके बाद सिंबा अपनी बेहन के हत्यारों को सजा देने का फैसला लेता है पहले तो वो कानूनी तरीके से अपराधियों को सजा दिलाने की कोशिश करता है लेकिन कानून कुछ नहीं कर पाता और फिर काफी धक्के खाने के बाद वो अपनी बेहन के हत्यारों का एंकाउंटर कर देता है इस फिल्म ने लोगों की आँखें नम कर दी थी पहले लगता था कि ये सब फिल्मों में ही पॉसिबल है लेकिन नहीं आज सुभा जो खबर आई उसने ये साबित कर दिया कि अगर किसी लड़की के साथ बलागकार होता है तो अब ना ही जंता चुप बैठेगी और ना ही पुलिस दरसल हैदराबाद ग्यांगरेप के चारो आरोपियों का पुलिस ने एंकाउंचर कर दिया है हैदराबाद के पुलिस कमिशनर वी सी सजनार ने इस एंकाउंचर को अंजाम दिया खबर के मताबिक पुलिस सभी आरोपियों को घटना स्थल पर सीन रीक्रियेट कराने के लिए ले कर गई थी जह इन चारों ने भागने की कोशिश की जिसके बाद पुलिस ने उन्हें वहीं पर धेर कर दिया यह एनकाउंटर नाशनल हाईवे 44 के पास गुरुबार देर रात हुआ दरसल यह मामला 27-28 नवंबर की रात का था जब हैदराबाद में महिला डॉक्टर के साथ इन चारों ने हैवानियत की बारदात को अंजाम दिया और फिर महिला डॉक्टर को जला दिया था पीडिता का शब बेंगलूरू हैदराबाद राश्ट्रिय राजमार्क पर अंडर पास के करीब मिला था इस घटना के बाद पूरे देश में आक्रोश था और लगातार पीडिता को इंसाफ दिलाने की मांग की जा रही थी वहीं सिंबा फिल्म की तरह ही हैदराबाद के पुलिस ने जो इस तरह से एंकाउंटर किया है वो कामिले तारीफ है जनता भी इस फैसले से काफी खुश है कहा जा सकता है कि हैदराबाद के पुलिस कमिशनर वी सी सजनार रियल लाइफ के सिंबा हैं वैसे आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि इस एंकाउंचर केस पर आपकी क्या राए है कर दो तरह कर मार देने वाली घटना के मामले में अभी बड़ा अपडेट आया है इस मामले में आरोपी चारो आरोपियो को महजरबाद की पुलिस ने उनकाउंटर में मार गिराया है इसी बारे में हमारे साथ है, निधी आपको क्या लग रहा है, कैसा हुआ ये चारो आरोपी मारे गए? मेरे हिसाब से ये बहुत भी खुशी की बात है, क्योंकि आपको भी परता है हमारे हाँ पर जूडिशियर सिस्टम कैसा है, ये केस बहुत लंबा चलता है, और इस लड़की के पैरेंस को भी बहुत जेलना पड़ता है, जैसे निर्धा केस में आप देखी रहे हैं, कि उसके इतने साल से लगातार सफर कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि इस बेटर कि आप एंकाउंटर में वो मरग है, क्योंकि ये केस हमारे हाँ के जुडिशियर सिस्टम बहुत लंबा है, ये केस पिर जाएगा, हाई को पर जाएगा, पर सुप्रीम कोर जाएगा, फिर अगर पा इतना सब्सक्राइब करने वाला ये होता है कि बार बार वो उसी केस को उनी घटनाओं पर डिसकस करें, वो कभी उसको पूल नहीं पाएगे, तो मेरे लिए ये बहुत अच्छा है कि अगर वो एंकाउंटर में बारे गएगे, लेकिन अभी इस मामने में एक और चीज है कि कि ये पूरा मामला, क्यूंकि चारो आरोपी पकड़े गहते हैं और उसके बाद उन पर केस चल रहा था, तो जस्टिस से पुलिस का काम आरोपी को पकड़ना है, आपोड की सामने पेश करना है, लेकिन इस तरह से एंकाउंटर कर देना कही सब्सक्राइब को लेकर भी सवा कि पेटर यह कि इस केस को दबा दिया जाए और अगर इनकाउंटर हो जाएगा, तो मीडिया में जो इतने टाइम से यही ब्रेकिंग न्यूस बनी हुई है, तो खतम हो जाएगी, मगर मैं यहां पर, as in, मैं इमोशनल होके बात करूँगी, क्योंकि मैं खुद एक लड़की को खुद दे रही है, वह एक टाइम बचा है, टाइम बचा है, पुलिस को दिखाने का, सबूत लेने का, यह सारी चीजे का जो मैकनीजम है, वो चीज बचा है, तो इसलिए मेरे हिसाब से यह खुद बात है, सबसे बड़ी चीज आप देखिए है कि अभी यह मामला चल ला अब पूरे हिंदुस्तान में एक तरह से सभी के अंदर एक खुसा है, और रोस है, उसके ठीक दो दिन और तीन दिन बाद उन नाओं में एक तरह का केस हो जाता है, आज सुबह सुबह जब ख़बर आई कि क्राइम सीन रिक्रेट किया और फिर एंकाउंटर हो गया, यह बह बाद कैंडल मार्च और प्रोटेस्क यही सब करते रह जाता है, उसके बाद कुछ होता नहीं है, रिजल्ट कुछ आता नहीं है, उस हिसाब से अब जो हुआ, पुलिस वालों ना आक्शन लिया, इस हाई टाइम हमारी जुडिशरी अब आई है, और जो भी हुआ, इंकाउ सब्सक्राइब जाना चाहिता, वरना यह बहुत लटकता, यह केस चलता रहता, जो कि बिल्कुल इल्लॉजिकल था, कोई सेंस नहीं बनता इसका फिर, क्योंकि अब सब घुस्से में है, क्योंकि बहुत सादा यह केस बढ़ गया है, यह बहुत जादा सुनने को मिलना है, त क्यासा लगा है? जाएंगे राज्पदी पास, इससे बेटा रहेंगे सबस्ते पहले, उनको अन्दुपर उन्दुपर कर दिया जाए, तो मेरे साथ साही हुगा, फिल्कुल आज जो फैसला आया, उससे मैं काफी खुजी, मेरे कले जो काफी ठंड़क मिली, मेरे साथ साथ जो भारत की जाए, जैसे उस लड़की ने फिल किया, अज सेफ नहीं है वेटिया भारत में, कहते हैं तो हम भारती हैं, बड़ा प्राउड फिल करते हैं, सम्मान देते हैं लड़कियों कि पर अब क्या, कम से कम अब एक सुड़क्षा दो दे दो, बस लड़किया थोड़ी सेफटी महस जाए, बस हम यहीं चाहते हैं, और कुछ नहीं हुए, जिसमें आरोपी जो है, धिन के उपर आरोप लगा है बलगकार का, फिर वो एक लड़की को जला देते हैं, तो यह कितनी शर्म की बात है, यह ऐसा नहीं है कि सिर्फ इस देश के लिए शर्म की बात है, हम इस देश के तमाम बातें जो कहीं जा सकती है, कि एक तरह से कहा जाए कि बड़ा ही नीच हरकत के हिसाब से देखा जाए, अब मुझे लगता है कि आप तो याद होगा, कि इससे पहले भी जो है, मत पदेश में सिर्फ इसमें भी इंकाउंटर हुए, उसको भी काफी लोगों ने अप्र कि आप राधी हैं उनका जो है वो भाग रहते जेल से, तो आज भी ऐसा ही हुआ, कहा जा रहा पुलिस को द्वारा ये बात कही जा रहे है कि जब वो रीक्रियेशन हो रहा था, जहां पर घटना हुई थी, तो एक आप राधी ये जो है, पुलिस का रिवाल कर लेके भागन पुलिस अपने प्रोडक्शन में ये बात दी और भोली चलाई और चारो अपरास में अब देखिए निर्विया केस में साथ साल से जो है, पेंडिंग चला आ रहा है, अभी राष्टपती के पास, ग्रियमंत्राले के पास, दिल्ली सरकार के पास, इस तरह से चलते चलते, अभी आपने देखा होगा कि कई सुप्रीम कोट इतना नाराज हो गया, कि आप फासी ही नहीं दे रहा है, सिस्टम इतना लाचार है, कि वो फासी के प्रक्रिया को तुड़ा ही नहीं कर पा रहा है, और इस वज़ए से कई लोगों की फासी, सुप्रीम कोट न अभी आपने वाली बात? दपते जाता है, पब्लिक इसे भूल जाता है, लेकिन हमें लगता है इसको और उनलों को जिस हिसाबते लोग ने किया ना उसके हिसाबते ये बहुत कम है, मर गए खतम होगा केस, लेकिन वो लड़की जब जिन्दा जली है, उसको जो दर्द महसूस हो, उन चारों को ही पत जाता है, और अगरी पार से जो भी इसको करें, उसके रूख आप गया कि हाँ, ऐसा भी केस है, हमारे क्या होता है, हमारा कोट इतना लंबा चलता है, लोग बूल जाता है, उसके बीच में एक रेफ हो जाता है, जैसे कि निर्भिया के सभी खतम नहीं हुआ, लेकिन क्या जाता है, जैसे कि ठीम ठीम रेफ होग, लग जाता है, बीक में लिभिया जाता है, य